Hi guys, welcome my YouTube channel Rangmanch and cinema tips. साथियों, आपका अपना दोस्त अभि कुमार आप लोगों के सामने उपस्थित है एक नया वीडियो लेकर, एक नया अध्याय लेकर। आज के अपने इस वीडियो में हम लोग बातचीत करेंगे Vicky sidana casting company के बारे में। हम लोग जानेंगे साथियों कि अगर हम लोगों को Vicky sidana casting company में अपना audition देना है, इंट्रो देना है, अपना डेटा वहां पर देना है तो कैसे दिए, क्या प्रोसेस है Vicky sidana casting company का, बातचीत करेंगे आज के अपने इस वीडियो में। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। मैं आप लोगों को विक्की सर के कुछ पर्सनल लाइफ के बारे में बताऊंगा, फिर उसके बाद हम लोग जो भी बात करेंगे Vicky sidana कंपनी के audition process पे बातचीत करेंगे। तो साथियों, विक्की सर जो है चंडीगढ़ के रहने वाले हैं। 1 जनवरी 1970 में इनका जन्म हुआ चंडीगढ़ में। साथियों, इनका पढ़ाई लिखाई सब चंडीगढ़ में हुआ। जब इन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई पूरी कर ली, चंडीगढ़ में कुछ दिनों तक जॉब किए। जॉब करने के बाद साथियों अचानक चंडीगढ़ छोड़कर आ जाते हैं Mumbai सन 2001 में। साथियों, जब ये Mumbai आते हैं सन 2001 में, तब फिर इन्होंने करीब 3 सालों तक लगातार प्राइवेट कंपनी में जॉब किया और उसी जॉब करते समय इनके दोस्त के माध्यम से किसी एक्टर से इनकी मुलाकात हो जाती है। साथियों, जब उस एक्टर से विक्की सर की मुलाकात होती है तो उस एक्टर से विक्की सर बातचीत करने के बाद इतना प्रभावित होते हैं कि इन्होंने अपने मन में ठान लिया कि मुझे अब आगे काम करना है तो बॉलीवुड में ही काम करना है। काफ़ी स्ट्रगल करने के बाद इनको जो पहला फिल्म मिला था उस फिल्म का नाम था खोया खोया प्यार। साथियों, खोया खोया प्यार में विक्की सर ने जो है छोटा सा किरदार निभाए थे। फिर उसके बाद इनकी मुलाकात होती है सतीश कौशिक सर से। सतीश कौशिक सर के साथ काफ़ी दिनों तक इन्होंने मिलकर काम किया और उनके डायरेक्शन में बनी फिल्म तेरे संग में काम किया। फिर साथियों, उस फिल्म में काम करने के बाद इन्होंने बहुत सारे फिल्मों में छोटे-छोटे किरदार निभाए। उसके बाद साथियों काफ़ी दिन बीत गए किरदार निभाते निभाते। फिर इनके मन में अचानक क्या आया कि ये जो है एक्टिंग करना छोड़ दिए और अपने मन में ठान लिया कि मुझे अब कास्टिंग डायरेक्टर बनना है। और साथियों, फिर इन्होंने अपनी Vicky sidana casting company का निर्माण किया और कास्टिंग करना स्टार्ट कर दिए। साथियों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जब इन्होंने अपनी कास्टिंग कंपनी का निर्माण किया था, इनको जो पहला फिल्म ऑफर हुआ था साथियों, वो फिल्म था राजश्री प्रोडक्शन हाउस का। सोचिए साथियों कि विक्की सर कितने लकी थे कि इनको जो है इतने बड़े बैनर का फिल्म कास्टिंग करने के लिए पहले ही मिला। उसके बाद साथियों इन्होंने बहुत सारे फिल्मों में कास्टिंग किए। जैसे मैं आप लोगों को कुछ फिल्मों के नाम बता रहा हूँ। बेबी, प्यार का पंचनामा, Tanhaji, M S Dhoni, Lucknow central, Indu Sarkar, Naam Shabana, Prem Ratan Dhan Payo और उरी। इस तरह की बहुत सारी फिल्में इन्होंने कास्ट की है। अगर मैं आप लोगों को सभी फिल्मों का नाम बताऊंगा साथियों तो वीडियो बहुत लंबी हो सकती है, इसलिए मैं आप लोगों को इनके मेन फिल्मों का नाम बताया। तो साथियों अब हम लोग बढ़ते हैं Vicky sidana casting company के audition process के तरफ कि अगर हम लोगों को वहां पर अपना audition देना है साथियों तो कैसे दे, क्या प्रोसेस है, इसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है हम लोगों के लिए। अगर आप अपना इंट्रो देना चाहते हैं, audition देना चाहते हैं Vicky sidana casting company में, तो आप वहां जाकर डायरेक्ट उनके ऑफिस में अपना इंट्रो audition दे सकते हैं। इंट्रो देने का समय है शाम पाँच बजे से सात बजे तक। साथियों जैसे और कास्टिंग कंपनी में समय होता है ग्यारह से शाम पाँच बजे तक, लेकिन यहाँ पर जो समय है जस्ट उल्टा है। अगर आप दिन में जाएंगे ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे या किसी भी टाइम, तो आपको वहाँ पर इंट्रो नहीं मिलेगा, आपको खाली हाथ लौटना पड़ेगा। इसलिए साथियों आपको जब भी इंट्रो देना है आपको शाम पाँच बजे ही देना है। आप जब भी जाइए उनके ऑफिस में शाम पाँच बजे जाएंगे तो आप वहाँ पर अपना इंट्रो दे पाएंगे। और साथियों एक बात और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि विक्की सर खुद बोलते हैं कि आप जब भी जाइए उनके कंपनी में इंट्रो देने के लिए, तो साथियों जब आप इंट्रो दे देते हैं फिर आप जो है तीन महीने के बाद आकर पुनः एक बार फिर इंट्रो दीजिए। यानी कि उनके कहने का मतलब है कि हर एक तीन महीने पर आप अपना इंट्रो उनके कंपनी में बराबर देते रहिए। जब भी आपके लायक कोई रिक्वायरमेंट आएगा तो विक्की सर की कंपनी खुद आपसे कांटेक्ट करती है और बुलाती है audition लेने के लिए। इस तरीके से साथियों आप जो है Vicky sidana casting company के माध्यम से फिल्मों में काम पा सकते हैं। या तो मैं आप लोगों को एक उपाय और बता रहा हूं, आप लोग अपना audition इंट्रो अच्छे तरीके से बनाइए और मैं आप लोगों को वहां का ऑफिशियल ईमेल आईडी शेयर कर रहा हूं। आप इस ईमेल आईडी पर अपना जो है इंट्रो audition बनाकर इनको सेंड कीजिए। अगर साथियों आपके लायक कोई रिक्वायरमेंट आती है तो आपको कॉल के माध्यम से कांटेक्ट किया जाता है और फिर आपको बुलाया जाता है audition लेने के लिए। तो साथियों इस तरीके से आप जो है Vicky sidana casting company में अपना audition और इंट्रो दे सकते हैं और काम पा सकते हैं।